उत्तर प्रदेश के हरदोई में रफ्तार के कहने तीन लोगों की जान ले ली मादोगंस्थाना इलाके के बरबचापूर के पास बलैरो और बाइक की भीशन चकर हो गई इस हाथसे में दो भाईयों समेट तीन की मोत हो गई हाथसे के बाद अन्यंत्रित होकर बलैरो एक घर के बाहर पड़े चपर में जाटकराई पुलिस ने सभी शवु को कबजे में लेकर पोश्माटम के लिए भेजा है वहीं एक साथ तीन मोतों से परिवार में कोहराम मच गया है जानकारी के नुसवार मादो गंज स्थाना इलाके के बगोली मादो गंज मार पर गाउं बरबटापूर के पास बाईक और बलैरो की टकर हो गई हाथसे में बाईक सवार मादो गंज गस्मे के महोला गांधी नगर निवासिर रज्जन सोनी की मोके पर ही मोत हो गई जबकि उनका सगा भतीजा अमन सोनी और सुजल सोनी गंभीर रूप से खायल हो गए घटना में घायल दोनों सगे भाईयों की जीला अस्पताल ले जाया गया यहां जीला अस्पताल में अमन सोनी को मिर्त घोशित कर दिया गया और सुजल को लखनव रैफर कर दिया गया लखनव ले जाते समय रास्तर में सुजल की भी मोत हो गई तीनो बाइक सवार ग्राम 15 में आयो जी तेक तिलक समारों में शामिल होकर वापस अपने घर जा रहे थे बाइक सवार हेलमेट नहीं लगाए हुए थे वहीं बलैरो में सवार लोग मोके से फरार हो गई पुलिस ने दोनों वहानों को कबजे मिले कर जाज शूरू कर दी है बाधवबन से आया है और ये हमारे पास में रहते हैं ताउजी का इनके एक्सिडेंट हुआ है और दो भाईयों का दो बतीजे हैं ये पहतेरा गाउं से तिलक के कारिकरम से वापस आ रहे थे अएक बुलेरे वाले ने सामने से टकक्र आउटसाइड से मार दी और गाड़ी कच्छी में गिरी काफी दूर गिरी जाके और बुलेरो भी जो है आउटसाइड जाके एक उसमें छपर नदा था पास के गाउं तो गोशी गाउं में परबटापुर गाउं में उसके अंदर भुझ गई।। और वहां लोग बटे थे लेकिन उप पहले जा चुके थे नहीं तो वह भी छोटाईल हो जाते हैं। उन लोगों ने ऐसा बताया हम को। कितने लोगों की मौत हो इसमें? थाना मादो गंट शेख में एक बोलेरो और मोर्साइकल के बीच में आपसी टक्कर में तीन जित्यों की मौत हुए जिसमें एक वृद्ध है और दो नभी वक हैं वृद्ध की मौके पे मौत हो गेशी और बाशी दुनों को स्पताल ले जाने के दौरानों की होगी इस गाड़ी से एक वृद्ध की मौके पढ़ लिया है और उसमें परिवारी जिमों से तवीर प्राथ की कुछ में अगर में प्रावाई कराए है ऐसे ही लेटेस को बहें पाने के लिए बैल आइकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें घंदेवादी